हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं गौतम कुमार स्वागत करता हूं आपके प्यारे से चैनल Choice Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग अम्ल क्षार को आगे बढ़ाने वाले हैं। पिछले वीडियो में हम लोगों ने तनुकरण को समझा था। तनुकरण यानी डाइल्यूटलाइजेशन, मतलब यदि कोई बहुत ज़्यादा प्रबल अम्ल है, हमको थोड़ा सा उसको कमज़ोर बनाना है, तो हम लोग क्या कर लेते थे, उसमें थोड़ा सा शक्ति को घटाने के लिए जल का इस्तेमाल करते थे। यदि हम जल डालेंगे तो उसका शक्ति धीरे धीरे घट जाएगा। आज का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है कि आज के क्लास में ना जितना भी इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है अम्ल क्षार का शॉर्ट क्वेश्चन, लगभग वो सारा क्लियर हो जाएगा। तो आज की क्लास को बहुत ही इंजॉय से आप लोग देखिएगा। हम लोग बोले थे पिछले दिन कि नेक्स्ट क्लास से रिएक्शन स्टार्ट होगा, तो चलिए आज से स्टार्ट करते हैं अपने रिएक्शन का। सबसे पहला है कि धातु का अम्ल से अभिक्रिया होगा तो क्या होगा। हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, अम्ल क्षार पढ़ रहे हैं ना, तो हम लोग वही करा रहे हैं। अम्ल का किससे करा रहे हैं, धातु से अभिक्रिया, यानी reaction, reaction of metal with acid, है ना, विथ एसिड। हाँ, कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे सर कि ये खटखट का आवाज़ आता है, ऐसा होता है, तो नुनू ये तो सहना पड़ेगा ना, अब थोड़ा सा कुछ तो है ना, समझ रहे होंगे आप। दूसरा एक बच्चा कमेंट किया था सर वो कैसे हो जाता है एच सी एल प्लस। यहाँ देखिए हम क्या बोले थे पिछले दिन, एच सी एल को यदि हम जल में घोलेंगे, है ना, जल में घोलेंगे तो ये क्या बन जाएगा हमारा एच प्लस, प्लस में सी एल माइनस मुक्त होगा, यही बताया था ना। तो ये कैसे होगा, है ना, तो ये देखो जब जल में एच सी एल जाता है ना तो उसका विघटन शुरू हो जाता है, क्योंकि जल में, इसको थोड़ा सा आगे लेते हैं क्योंकि फिर ये समझाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, है ना, मैं आगे में लेता हूँ, वो कमेंट था मैं अंतिम बता देता हूँ। सर हम समझ ही नहीं पाते हैं कैसे करेंगे, मैं तीन चार बताऊँगा, ध्यान में रख लेना, आगे समझते रहेंगे, अभी बहुत पढ़ना है हम लोगों को। तो हमारा जब एसिड मेटल के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या होगा, यानी धातु अम्ल से अभिक्रिया करेगा तो क्या होगा, याद रखना जब भी धातु अम्ल से अभिक्रिया करेगा तो दो चीज़ बनाएगा, तो लवण बनाएगा, प्लस में बहुत ही इंपॉर्टेंट सा काम करेगा, ये पिक्चर जो बना के रखा है मैंने, हाइड्रोजन गैस बनाएगा। यानी कि जब धातु, जब धातु किससे अभिक्रिया करेगा, अम्ल से अभिक्रिया करेगा, तो ये बनाएगा क्या, लवण बनाएगा, प्लस में हाइड्रोजन गैस बनाएगा। गैस के ऊपर में एरो सिंबल देना, फर्स्ट चैप्टर में हम लोगों ने समझा था ये क्या होता है, क्यों देना होता है। इसका एग्जाम्पल देखिएगा, तो जैसे मैं एक धातु में लेता हूँ जिंक नाम का मेटल, जस्ता धातु, परमाणु संख्या तीस, इसको हम यदि एच सी एल में डालेंगे तो ये क्या बनाएगा, जेड एन सी एल बनाएगा, जेड एन सी एल बनाएगा, Z N C L two होगा हालांकि, प्लस में क्या बनाएगा यहाँ पे, हाइड्रोजन गैस बनाएगा, है ना। जस्ता धातु क्या हुआ, क्लोरीन एच सी एल से अभिक्रिया किया तो जिंक क्लोराइड नामक लवण बनाया और हाइड्रोजन गैस बनाया। इसी तरीके से दूसरा लेते हैं हमारा कोई, या जस्ता को ही लीजिए, जस्ता नाम का धातु सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया करता है, H two S O four से अभिक्रिया करता है, तो ये क्या बनाएगा, ये Z N S O four बनाएगा, प्लस में एच टू गैस बनाएगा। यहाँ पे देखिए इस चीज़ को मैं हटा देता हूँ फिलहाल।
यहाँ पे आप देखिए क्या हो रहा है, ये जो Zn है ना, इस पीछे, पीछे वाले के साथ मिल जाता है, इस बेचारे हाइड्रोजन को यहाँ से क्या कर देता है, भगा देता है, है ना। आपने विस्थापन, एकल विस्थापन अभिक्रिया में भी ये देखा होगा, ठीक है। और ये क्यों होता है ये तो हम लोग तीसरे चैप्टर में पढ़ेंगे कि क्यों कोई धातु दूसरे को हटा सकता है और कब हटा सकता है। तो यहाँ पे आप एग्जाम्पल दे सकते हैं एक दो। तो मेनली आपको ध्यान में रखना है कि जब भी धातु अम्ल से अभिक्रिया करेगा तो लवण बनाएगा और हाइड्रोजन गैस बनाएगा। कुछ एग्जाम्पल तो आपका हो जाएगा Z N plus S C L, Z N C L two plus में hydrogen gas C L two आने के पीछे जिंक का संयोजकता दो। अगला जिंक यदि सल्फ्यूरिक एसिड से अभिक्रिया करेगा तो वो बनाएगा। सर ये तो आप आसान आसान सा लेके बना दिए, कोई और सा बनाइए। लो सोडियम का लेते हैं। सोडियम को हम यदि तनु एच सी एल से अभिक्रिया कराएंगे, बोले सर तनु से ही क्यों कराइएगा, क्योंकि सोडियम ऐसा मेटल होता है पानी में भी डालो रिएक्शन कर जाता है, वो ब्लास्ट कर जाता है। तो आप एसिड में डालने का बात करें, इसीलिए बहुत डाइल्यूट एसिड में डालेंगे तो ये बनाएगा NaCl बनाएगा प्लस में H2 gas बनाएगा। तो यहाँ पे भी देखिए NaCl लवण है कि नहीं, नमक है NaCl। तो धातु अम्ल से अभिक्रिया किया, लवण बनाया प्लस में हाइड्रोजन गैस बनाया। तो मेरे ख्याल से ये समझ गए। आपको एग्जाम्पल लिखना है, आंसर कैसे लिखेंगे, लिखेंगे जब भी धातु अम्ल से अभिक्रिया करता है तो लवण एवं हाइड्रोजन गैस बनाता है। उदाहरण के लिए सोडियम धातु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया करके सोडियम क्लोराइड नामक लवण और हाइड्रोजन गैस का निर्माण करता है। या दूसरा एग्जाम्पल देना चाहिए तो ये वाला एग्जाम्पल दीजिए कि जिंक धातु सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया करके जिंक सल्फेट, ये क्या है, ये है जिंक सल्फेट, जिंक सल्फेट नामक लवण और हाइड्रोजन गैस बनाता है। कितना इजी है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या लिया गया, जिंक का टुकड़ा लिया गया है और डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड में डाला गया है। मेरे ख्याल से ये दिख रहा होगा। यहाँ पे जिंक मेटल लिया गया है, इसे डाला किसमें गया है, सल्फ्यूरिक, सल्फ्यूरिक अम्ल में डाला गया है। तो जिंक प्लस सल्फ्यूरिक एसिड जैसे ही मिलेगा तो इससे हाइड्रोजन गैस ऐसे ऐसे करके उड़ के यहाँ आएगा और यहाँ से एक पाइप गया है, इस पाइप से होते हुए यहाँ आ करके ये यहाँ पे बनाया गया है क्या चीज़, तो शॉप का सॉल्यूशन यानी साबुन को घोल दिया है या शैम्पू या सर्फ को पानी में घोल दिया गया है। अब जैसे ही यहाँ से गैस निकलेगा, मैं थोड़ा कलर चेंज करके दिखाता हूँ यहाँ पे, जैसे ही यहाँ पे गैस निकलेगा, ये गैस चूंकि आप ही बताइए कोई फैन वाला पानी है यानी शॉप सॉल्यूशन है या शैम्पू पानी में घोल के रखें, उसमें फूकिएगा तो बुलबुला बनता है ना, तो बस यहाँ पे भी यही होगा, इससे तो गैस निकलेगा, गैस से बुलबुला बनेगा, बुलबुला यहाँ पे ऐसे ऐसे गोल गोल सा जमा हो जाएगा। अब जैसे ही इसमें आग लगाइएगा धमाक से वो जलेगा, है ना, पॉप सा साउंड आएगा, वो जलेगा। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन गैस काफ़ी जल मतलब ज्वलनशील गैस होता है और यहाँ पे ऑक्सीजन है, जलाने वाला कैंडल है, तो जलने वाला भी है, जलाने वाला है तो जलेगा ज़रूर ही, है ना।
अगला देखिए, यहाँ पे जैसे देखिए हाइड्रोजन, यहाँ पे क्या किया, सल्फ्यूरिक एसिड ले लिया है, यहाँ पे छोटा सा जिंक मेटल है तो हाइड्रोजन गैस निकल रहा है। अब ये गैस यहाँ पे आ रहा है तो माचिस जैसे इसके संपर्क में आता है पॉप सा साउंड आता है, धमाक से जलता है। तो यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि हाइड्रोजन गैस कैसे बनता है। आपको कभी-कभी एग्जाम में दो नंबर का क्वेश्चन पूछ देता है कि प्रयोगशाला में आप हाइड्रोजन गैस कैसे बनाएंगे, तो बोलेंगे लो जी ऐसे बनाएंगे, जिंक सल्फ जिंक नाम का मेटल लेंगे, सल्फ्यूरिक एसिड में डाल के मुंडी घुमाएंगे, हाइड्रोजन गैस उगलेगा, है, जमा करके गुब्बारा में भर के उड़ाएंगे उसको, चलिए, या फिर उड़ा देंगे, समझ रहे हैं, कहा कि ये माचिस से धूम, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये आप मेरे ख्याल से समझ गए हैं, अगले पे चलते हैं। अगला है कि जब अम्ल धातु नहीं, धातु के ऑक्साइड से रिएक्शन करेगा तो क्या होगा, अम्ल धातु के ऑक्साइड से रिएक्शन करेगा तो क्या होगा, है ना। यहाँ ध्यान दीजिए, जैसे कि यहाँ पे इसका लिख दीजिए English, acid react with metallic oxide, है ना, इसका इंग्लिश होता है मेटेलिक ऑक्साइड, है ना, acid react with metallic oxide. क्या होगा, जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, हमारा एक कोई धातु का ऑक्साइड है, जैसे जिंक ऑक्साइड नाम का कोई धातु, धातु का ऑक्साइड है, यानी जिंक ऑक्साइड नाम का कोई पदार्थ है हमारा, इसको हम लोगों ने एच सी एल में डाला है। तो जैसे ही जिंक ऑक्साइड को एच सी एल में डालेंगे तो ये जेड एन जो है सी एल से चिपक जाएगा, तो ये बना लेगा Z N C L two आएगा वैलेंसी के वजह से। अब बच गया यहाँ पे ये हाइड्रोजन और यहाँ पे ये बच गया ऑक्सीजन, तो ये दोनों आपस में रिश्तेदारी कर लेगा और यहाँ पे जल का निर्माण कर देगा। तो हम लोगों ने क्या देखा, यदि धातु अम्ल से अभिक्रिया कर रहा था तो धातु अम्ल से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस लवण दे रहा था, जबकि धातु का ऑक्साइड यदि अम्ल से अभिक्रिया कर लिया तो ऑक्सीजन आने के कारण, ये ऑक्सीजन आने के कारण यहाँ पे ये ऑक्सीजन आ गया, जल के रूप में आया। तो हम लोग लिख सकते हैं कि धातु का ऑक्साइड या धातु का ऑक्साइड, धातु का ऑक्साइड यदि अम्ल से अभिक्रिया करेगा तो ये बनाएगा लवण प्लस में जल बनाएगा, लवण प्लस में जल बनाएगा। तो आप ध्यान में रखिएगा कि जब भी कोई धातु का ऑक्साइड एसिड से रिएक्ट करेगा तो सॉल्ट और वाटर बनाएगा, है ना। ये लवण मतलब सॉल्ट है ना, सॉल्ट और वाटर बनाएगा। जैसे यहाँ पे एग्जांपल देखिए, यहाँ पे कॉपर ऑक्साइड दिया है, सी यू ओ, है ना, सी यू ओ वहाँ पे नहीं दिख रहा है, यहाँ पे देख लीजिए, प्लस में इसको एच सी एल में डाला गया है तो यहाँ पे बन गया सी you C L two, है ना, सी यू एक है, सी एल दो दो है, C U C L two plus में यहाँ पे ओ एक है, एच दो है, यानी एच टू ओ। तो यहाँ पे दिया भी गया है कॉपर ऑक्साइड हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रिएक्शन किया तो कॉपर क्लोराइड और वाटर बनाया, कॉपर क्लोराइड एक सॉल्ट है, है ना। तो ऐसा बहुत सारा एग्जाम्पल है, जरूरी नहीं कि हम वही लिखें यही लिखें, आपका कोई और मन है तो आप कुछ, जैसे मैग्नीशियम ऑक्साइड लेते हैं, मैग्नीशियम ऑक्साइड है, इसको हम डाल रहे हैं सल्फ्यूरिक एसिड में, H two S O four, H two S O four में डाल रहे हैं, तो ये बनाएगा क्या, यहाँ पे देखिए ये जो मैग्नीशियम है ये सल्फेट से चिपक जाएगा, हाइड्रोजन ऑक्सीजन से चिपक जाएगा, तो बन जाएगा M G S O four, magnesium sulphate बन जाएगा, प्लस में यहाँ पे फिर से वाटर आ जाएगा, एच टू ओ आ जाएगा। तो आप ऐसा लिख सकते हैं कि जब भी कोई धातु के ऑक्साइड अम्ल से अभिक्रिया करता है तो लवण एवं हाइड्रोजन गैस बनाता है, सॉरी हाइड्रोजन गैस कहाँ, ओ माफ़ करिएगा, जल बनाता है ना, जल बनाता है। तो ये भी आपका क्लियर। आपको ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा, सर कैसे पूछा जाएगा, क्या पूछा जाएगा, सवाल यही है, क्या पूछा जाएगा। बोलेगा कि यदि, ध्यान से सुनिएगा, ये इसीलिए फोटो दिया गया है, ये क्वेश्चन रीजन वाले में क्वेश्चन पूछता है, क्या होगा यदि कॉपर ऑक्साइड की अभिक्रिया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से करा दी जाए। तो आप बोलिए कॉपर का ऑक्साइड, कॉपर माने धातु ऑक्साइड यानी धातु का ऑक्साइड अम्ल से अभिक्रिया, अरे सर तो बताए थे कि धातु का ऑक्साइड अम्ल से अभिक्रिया करेगा तो लवण और हाइड्रोजन गैस, नहीं नहीं हाइड्रोजन गैस नहीं, क्योंकि ऑक्सीजन आया था जल बना दिया था, लवण और जल बनाएगा, ऐसे याद रखना है, हैं समझ गए क्या क्या सर समझाते हैं। चलिए मेरे ख्याल से समझ गए, यदि समझ गए तो आप दो बना के दिखाइएगा। जैसे कैल्शियम ऑक्साइड का अभिक्रिया हम करा रहे हैं एच टू एस ओ फोर से, एच टू एस ओ फोर से, इसका आप कमेंट में बताइए क्या होगा आंसर। एक इसका एक और बना दीजिए, जिंक ऑक्साइड का रिएक्शन हम करा रहे हैं सल्फ्यूरिक एसिड से, सल्फ्यूरिक एसिड से। अब यहाँ पे थोड़ा सा देखने वाली बात है कि जिंक का भी वैलेंसी दो, सल्फ्यूट, सल्फेट का भी वैलेंसी दो है, है ना। तो आप बना लीजिएगा, आसानी से बना लीजिए, कुछ देखने वाली बात नहीं, ऐसे मजाक कर रहे थे। कमेंट में इसका आंसर अभी दीजिए, वीडियो रोकिए, पहले बनाइए, कमेंट में आंसर दीजिए। क्या दे दिया आपने, इसी बहाने वीडियो भी लाइक कर दीजिए, है ना। चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट बात क्या हमें बताया जा रहा है। कह रहा है कि इस बार धातु का अभिक्रिया ना धातु के कार्बोनेट से कराइए, है ना। मेटेलिक कार्बोनेट से जब एसिड का रिएक्शन होगा तो क्या होगा, वही होगा जो मंजूर खुदा होगा। चलो कर लिया जाए। जैसे एक मैं धातु का कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट दोनों, हाँ यहाँ बाइकार्ब-, बाइकार्बोनेट को हाइड्रोजन कार्बोनेट भी लिखा जाता है, हाइड्रोजन कार्बोनेट, है ना। बाइकार्बोनेट लिखो या हाइड्रोजन कार्बोनेट। कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या होता है, कार्बोनेट का फॉर्मूला होता है सी ओ थ्री, बाइकार्बोनेट का फॉर्मूला होता है एच सी ओ थ्री, इसीलिए इसको हाइड्रोजन कार्बोनेट भी कहा जाता है। क्या होगा ऐसा ऑक्साइड का रिएक्शन हो जाए तो, जैसे देखिए यहाँ पे एक हम लेते हैं कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ओ, सी ए सी ओ थ्री, पहचानते होंगे ना, संगमरमर, अंडा का छिलका है, बहुत सारे नाम से इसको जानते हैं। तो सी ए सी ओ थ्री यानी कैल्शियम कार्बोनेट यानी धातु का कार्बोनेट है, इसका रिएक्शन कराते हैं हम एच सी एल से। क्या होगा सर, क्या होगा बताइए तो क्या होगा। अब देखिए वही होगा जो होते आया, ये कैल्शियम इस क्लोरीन से चिपकेगा, कोई तकलीफ नहीं है तो लिख दीजिए सी ए सी एल, चूंकि कैल्शियम की संयोजकता दो होती तो यहाँ हमें दो लगाना पड़ेगा। चलिए पहला काम। दूसरा काम कि सर यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, यहाँ तीन गो ऑक्सीजन है, एक काम करिए ना दो गो दे दीजिए ना, काम ही खत्म हो जाएगा। चलो लो दो ही, इसको भी दे देते हैं, तो ये हो जा, हो जाएगा हमारा एच टू ओ बन जाएगा। चलिए सर और क्या बनेगा यहाँ पे सर देखिए ना, कार्बन बचल है और दो गो ऑक्सीजन बचल है, तो कार्बन बचल है और दो गो ऑक्सीजन बचल है, यानी सी ओ टू बन जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बन जाएगा। लेकिन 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 सर यहाँ तो हाइड्रोजन एक ही था, आपने दो कैसे लिख दिया?
तो बच्चा लोग मैंने पहले चैप्टर में बता बैलेंस करना सिखाया है ना, तो यदि मैंने सिखाया तुम्हें मेरे सिखाई की सौगंध, तुम जाओ इसे बैलेंस करके बताओ। सर कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, यहाँ पे दो लगा देना है, सिर्फ दो लगा देना है। तो यहाँ देखिए हाइड्रोजन दो हो गया, हाइड्रोजन दो हो गया, सी एल दो हो गया, सी एल दो हो गया, कैल्शियम एक है, कैल्शियम एक है, ऑक्सीजन तीन है, तो एक ऑक्सीजन यहाँ, दो ऑक्सीजन यहाँ, तीन, कार्बन एक है, कार्बन एक। कितना आसानी से हो गया बच्चा है। आपको लिखना क्या है इसमें, तो ये तो एग्जाम्पल हुआ, क्या लिखोगे यहाँ लिखेंगे कि धातु के कार्बोनेट या धात्विक कार्बोनेट, धात्विक कार्बोनेट, धात्विक कार्बोनेट यदि अम्ल से अभिक्रिया करेगा, अम्ल से अभिक्रिया करेगा, तीन चीज बना रहा है। ये तो हमारा लवण हो गया, सॉल्ट हो गया, ये हमारा जल हो गया, ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस हो गया, carbon dioxide dioxide oxide gas बन गया। तो ये चीज़ यहाँ पे लिख दीजिएगा कि लवण बनाएगा प्लस में जल बनाएगा प्लस में कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनाएगा। कितना आसान है। तो ये सब देखिए, यदि आप समझ के पढ़िएगा तो बिल्कुल ईजी होता है। सर एक एग्जांपल और मज़ा आ जाएगा, वो करके ले, देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए यही सेम एग्जांपल यहाँ पे बताया गया है ये, लेकिन मैंने क्यों दिया है, क्योंकि आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रयोगशाला में आप कार्बन डाइऑक्साइड गैस कैसे बनाओगे, प्रयोगशाला में आप कार्बन डाइऑक्साइड गैस कैसे बनाओगे, तो ऐसे बनाएंगे जी, मार्बल चिप्स लेंगे, संगमरमर का टुकड़ा लेंगे, संगमरमर का टुकड़ा यानी कैल्शियम कार्बोनेट, उसको डाल देंगे हम लोग किसमें, एच सी एल में डाल देंगे। आप स्कूल में कर सकते हैं, आपके स्कूल में सब कुछ जमा होता है ये सब। जाके सर को बोलिए सर हमको एक्सपेरिमेंट करना है, चलिए थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट रूम में लेके चलिए, हाँ चलो उधर कूटेंगे ले जाके, प्यार से बोलना सर एक्सपेरिमेंट करा दीजिए ना सर। चलिए आगे देखिए, कैल्शियम कार्बोनेट है, एच सी एल से अभिक्रिया कर रहा है, तो बना क्या रहा है भैया, कैल्शियम का क्लोराइड बना रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड साथ में पानी भी छोड़ रहा है, है पानी छोड़ रहा है, रिएक्शन हो रहा है, पानी छोड़ रहा है। चलिए कितना आसान था। एग्जाम्पल दूसरा ले लेते हैं सरकार, दूसरा एग्जाम्पल क्या सर, कोई एच सी ओ थ्री वाला लीजिए ना, तो इसी का लेते हैं sodium bicarbonate, sodium bicarbonate, H मैंने बाय है ना, एच मैंने बाय, इसका रिएक्शन कराते हैं किसी लंबे वाले से, एच टू एस ओ फोर वाले से, एच टू एस ओ फोर वाले से। बोले सर सब टीचर होशियारी करते हैं, पढ़ाते हैं तीन गो अम्ल के बारे में, एच एन ओ थ्री को कहीं लेबे नहीं करते। बच्चा रीजन क्या है कि एच एन ओ थ्री ना एक ऑक्सीडाइजिंग एसिड है, है ना, ऑक्सीकारक एसिड है, वो ज़्यादातर रिएक्शन का ऐसा का तैसा कर देता है, ऐसी की तैसी होता है, और वही जो भी हो वो कर देता है। रीजन क्या है कि वो ऑक्सीजन को पकड़ के जमा करता है, कुछ से कुछ एक्स्ट्रा बनाता है, हाइड्रोजन गैस बनने ही नहीं देगा वो, इसीलिए नहीं उसको लाया जाता है। हाँ इसको अगले चैप्टर में हालांकि और डिटेल में समझेंगे धातु अधातु का, जब सिर्फ धातु का रिएक्शन करवा के दिखाएंगे हर एसिड से, मुंडी गोट के है, सल्फ्यूरिक एसिड में जाओ, हाइड्रोक्लोरिक एसिड में जाओ, देखो मन लग रहा है कैसे एसिड में डुबाने मन लग रहा है, तो वहाँ पर समझेंगे उसको क्यों नहीं एच एन ओ थ्री को लाया जाता है। टीचर बेवकूफ़ थोड़े हैं, नहीं बताते हैं, उनको पता है, लेकिन अगले चैप्टर में ना बताएंगे। चलिए क्या हो रहा है, हाँ आप लोगों ने देखो कुछ बच्चे तो इतने तेज में वीडियो रोक के बनाए थे, हाँ मैंने देखा ही नहीं। चलिए N A H C O three है ना, सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्शन करा रहा है, वही काम कराइए। देखिए इसको लाइए लास्ट वाले के साथ, जो अभी तक करते हैं पहले वाले को लास्ट वाले के साथ, तो क्या आ जाएगा N A S O four. अब चूंकि सल्फेट का संयोजकता दो होता है, सोडियम का एक होता है, तो यहाँ पे दो लिखना पड़ेगा बच्चा। ये सर ये कैसे जानेंगे हम दो एक लिखने वाला, तो आप जाइए यूट्यूब पे सर्च करिए how to write chemical formula by Gautam sir, आपको मैं वहाँ दिख जाऊँगा। पंद्रह बीस मिनट का वीडियो होगा बच्चा, पूरा देख लो वीडियो को, ठीक है ना। वो वीडियो आप नहीं देखोगे तो आपको पूरा दसवां दिक्कत होते रहेगा। नाइन्थ क्लास का टॉपिक है ये, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे बन गया सोडियम सल्फेट। अब सर यहाँ पे एक हाइड्रोजन बचल है, कार्बन डाइऑक्साइड ये सी ओ थ्री बचल है, इधर हाइड्रोजन बचल है, तो यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन बचल है तो एच टू ओ बनाएगा, और सी वाला बचल है तो सी ओ टू बनाएगा। बात खत्म है। फिर से तो वही बनाया, लवण बनाया, जल बनाया, कार्बन डाइऑक्साइड बनाया। मतलब ये है कि जब भी धातु का ऑक्साइड एसिड से रिएक्शन करता था तो सॉल्ट और जल पे ही रुक जाता था, लवण और जल पे रुक जाता था, लेकिन धातु का कार्बोनेट आ जाएगा यानी कार्बन आ जाएगा तो कार्बन डाइऑक्साइड एक्स्ट्रा निकालेगा। कोई तकलीफ नहीं है ना। चलो बच्चा, तो इसको आप लोग डिटेल में कैसे लिखोगे, लिखोगे कि जब भी कोई अम्ल किसी धातु के कार्बोनेट से अभिक्रिया करता है तो उत्पाद के रूप में लवण, जल और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनाता है। उदाहरण के लिए आप ये वाला एग्जांपल दे दीजिएगा। यहाँ पे देखिए क्या किया जा रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा इसमें कैल्शियम कार्बोनेट को रख दिया गया है, सॉरी पहले एसिड को रखा जाता है। इस टाइप का आप एक्सपेरिमेंट करना चाहें, पहले एसिड को रख दिया गया, इसमें कौन सा एसिड रखा गया है, तो डाइल्यूट ये लिखा है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, लेकिन आप स्ट्रॉन्ग वाला लीजिएगा, डाइल्यूट वाला लीजिएगा तो नीचे से गर्म करना पड़ेगा। ये एक्सपेरिमेंट मैंने किया है, डाइल्यूट में नहीं होता है, ठीक है ना। स्ट्रॉन्ग हाइड्रोक्लोरिक एसिड लीजिएगा, स्कूल में रहता है नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन वाला, है ना। यहाँ पे दिखाना छोड़ो, क्या दिखाएं इसको, चलिए ये इसको कहा जाता है थिसल स्किप, है ना, थिसल स्किप है। यहाँ पे पहले से एसिड है, इसमें छोटा छोटा सा कैल्शियम कार्बोनेट दिख नहीं रहा होगा मेरे ख्याल से, लाल ले लेते हैं, एक पीछे वाले को लाल बना लेते हैं, आगे को ग्रीन रहने देते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये डाला गया, ऊपर से कैल्शियम कार्बोनेट यहाँ से डाला जाए, जैसे आएगा ये रिएक्शन स्टार्ट हो जाएगा। रिएक्शन स्टार्ट होगा, इसका जितना भी गैस है इधर से होते हुए इसमें जाएगा। ये गैस चूंकि कौन सा गैस होगा, हाइड्रोजन गैस, बकलोलबा कहीं का हाइड्रोजन कैसे होगा, कार्बन डाइऑक्साइड होना होगा, क्या कि कार्बोनेट को डाले हैं, तो सारा का सारा कार्बन डाइऑक्साइड गैस यहाँ आएगा। हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, एक ऊपर से सिलेंडर रख करके इसको जमा कर लिया है। तो इसमें जो जमा हो रहा है ना, ये कौन सा गैस जमा हो रहा है, हमारा कार्बन डाइऑक्साइड गैस जमा हो रहा है। तो इस तरीके का रिएक्शन आप स्कूल में कर सकते हैं, इसीलिए मैंने एक पिक्चर ऐड कर दिया है। हाँ, बाकी ये मैं खुद से नहीं बनाता हूँ, गूगल पे कौन सा एक है बेचारा टेक्नो ऐसा ही कुछ नाम है, बहुत हेल्प करता है मेरा। मैं देखिए यूट्यूब पे सारा मटेरियल है ही, three D video, animated video, Google पे सारा पिक्चर है, सब कुछ को जमा करके हम पढ़ाते हैं। बोले सर इसको बनाया, कॉपीराइट वगैरह कुछ नहीं होता है, कुछ नहीं होता, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं।
आगे आते हैं। अब है कि सर क्षार धातु से अभिक्रिया करेगा तो क्या होगा? अम्ल और क्षार दोनों न पढ़ रहे हैं, एक को बताइएगा, खाली धातु का बताइएगा रिएक्शन। तो हम लोगों ने धातु का तीन रिएक्शन देखा, धातु अम्ल से अभिक्रिया किया तो लवण हाइड्रोजन गैस बनाया, धातु का ऑक्साइड यदि अम्ल से अभिक्रिया किया तो लवण और जल बनाया, धातु का कार्बोनेट यदि अभिक्रिया किया तो लवण जल और कार्बन डाइऑक्साइड तीनों बनाए। अब क्षार का एक कराते हैं, क्षार का कोई ज़्यादा होता नहीं यूज़ है, तो देखिए क्षार का एक, एक ही ध्यान में रखिएगा आप, ये भी बनाएगा वही, यदि धातु, यदि धातु आपके किसी क्षार से अभिक्रिया कर रहा है, हालांकि क्षारक कहिए क्षार कहिए कुछ भी कहिए आप, क्षारक, क्षारक कहना ही उचित रहेगा या क्षार, क्षार ही कहना उचित रहेगा, क्षार से अभिक्रिया करेगा, अरे यार ये भी चला गया, क्षार से अभिक्रिया करेगा तो ये क्या बनाएगा, ये भी बनाएगा लवण और प्लस में हाइड्रोजन गैस। सर तो बदलाव क्या आया? कुछ बदलाव नहीं है, है ना, बस पूछा जाएगा, कभी पूछा हालांकि नहीं है, धातु का क्षार से अम्ल की रिएक्शन बहुत बार पूछता है। एग्जाम्पल के लिए क्या लीजिएगा, जस्ता नाम का धातु पकड़ते हैं यहाँ पे, सोडियम हाइड्रोक्साइड नामक क्षार में डालिए, है ना, जस्ता नाम के धातु को पकड़िए सोडियम हाइड्रोक्साइड नाम के क्षार में, है ना, सोडियम हाइड्रोक्साइड एक स्ट्रॉन्ग क्षार होता है, कास्टिक सोडा जिसको कहते हैं। तो ये बनाएगा क्या, सोडियम जिंकेट बनाएगा, N A two Z N O two, है ना, प्लस में हाइड्रोजन गैस बनाएगा। ये तो सर स्ट्रॉन्ग वाला रिएक्शन हो गया, ये कैसे याद रखेंगे, याद रखना पड़ेगा, ये, ये याद रखना पड़ेगा। सोडियम जिंकेट है ये, सोडियम जिंकेट है ना, सोडियम जिंकेट है। एक एग्जांपल ये बस एक ही याद ही रखना है, कोई ज़्यादा है लोचा नहीं इसका। धातु का क्षार से बस इतना ही काम चल जाएगा, अगले चैप्टर में ज़्यादा मजा लेंगे इसका, है ना। धातु क्षार से भी क्रिया करेगा तो वही बनाएगा जो पहले बना रहा था, लवण हाइड्रोजन गैस। धातु का अम्ल से कराइए, क्षार से कराइए। सर हम कैसे बनाएंगे घर में? अरे आपको बनाना है कास्टिक सोडा डेढ़ सौ रुपये में मिल जाएगा आपको आधा किलो, ये मार्केट में भी मिल जाएगा, जाके कास्टिक सोडा किसी किराने दुकान से ले लीजिएगा। एक्सपेरिमेंट थोड़ा गर्म वाला होगा, बच के करना, मैं बताता हूँ कैसे करना। एक बोतल ले लेना आप इस टाइप का, है ना, इस टाइप का बोतल कास्टिक सोडा मार्केट में आपको मिल जाएगा या फिर ऑनलाइन भी मिल जाता है, डेढ़ सौ रुपये में आधा किलो, है ना। इसमें आप पानी थोड़ा सा दे देना, उसमें आप, अ, कास्टिक सोडा बहुत ज़्यादा मत डाल देना, जैसे एक सौ एम एल पानी लिए हो ना तो आप कम से कम तीन चम्मच कास्टिक सोडा डालना, इसको पहले मिला देना। अब ये कास्टिक सोडा बन गया क्षार। अब आपके पास एल्युमिनियम फॉयल होगा, रोटी लपेटने वाला एल्युमिनियम वाला होता है ना, वो होगा, या उसको भी मारिए गोली। तो चाउमीन वगैरह पैक करके डब्बा आता है ना, वो चमकता एल्युमिनियम का ही होता है वो भी, उसको आप धो करके रोल करके इसमें डाल दीजिए। अब जैसे ही डालिए कुछ देर के बाद यहाँ से गैस निकलना शुरू हो जाएगा, बोतल बहुत गर्म हो जाएगा, आप छू नहीं पाओगे, मैं पहले बताता हूँ। तो आप क्या करना, एक मजबूत वाला गुब्बारा लाना, यहाँ पे ऐसे करके गुब्बारा लगा देना। अब जैसे जैसे गैस निकले ये गुब्बारा फूलते जाएगा फूलते जाएगा। बाद में कपड़ा से आप इसको पकड़ के गुब्बारा निकाल के गुब्बारा बांध लीजिएगा, तो कुछ इस तरीके का आपका गुब्बारा हो जाएगा। इसमें रस्सी बांधिएगा, उड़ता रहेगा क्योंकि हाइड्रोजन गैस बहुत हल्का गैस होता है। सर इसमें बाद में माचिस मार देंगे तब तो पहले डुम से जलेगा, फिर धीरे धीरे मोमबत्ती की तरह थोड़ा थोड़ा तब तक जलते रहेगा जब तक गैस इससे निकलेगा। तो ये रिएक्शन आप घर पे भी कर सकते हैं, धातु का क्षार से रिएक्शन हुआ। क्यों? क्योंकि मैंने इसमें डाला कास्टिक सोडा यानी एन ए ओ एच को डाला है, एन ए ओ एच में एल्युमिनियम को डाला है यहाँ पे, सस्ता मंगनी मिल जाता है ना जी। अरे चाउमीन वाले दुकान पे जाइए, पीछे में फेंकल रहता है, उठा लीजिएगा। हैं, यही करते हैं सर, हैं क्या बताते हैं आप। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। सर क्षार और क्षारक तो बताए, इसमें अंतर का है नहीं बताए, क्षार क्षारक में अंतर बताइए ना। तो देखिए क्षार और क्षारक बेसिकली मैंने बताया था पिछले दिन एक ही चीज़ है, लेकिन क्या होता है कि बहुत सारा क्षारक होता है पानी में नहीं घुलता है, तो जो क्षारक पानी में घुल पाएगा ना उसी को क्षार कहेंगे। तो जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने बताया था कि copper C U O H whole two है ना, या सी यू एच इसमें कहिए सिर्फ, क्या हो रहा है भाई, है ना, कॉपर, कॉपर हाइड्रोक्साइड, एक तो ये हो गया आपका कॉपर हाइड्रोक्साइड, ये जल में नहीं, सी यू ओ एच का होल टू, सी यू ओ एच का होल टू, कॉपर हाइड्रोक्साइड ये आपका जल में नहीं घुलता। इसी तरह से मैंने बताया था aluminium hydroxide A L O H whole three, ये अम्ल में नहीं घुल सकता है, अम्ल में कह रहा हूँ जल में नहीं घुल सकता है, ठीक है ना। तो ये दोनों ना सिर्फ क्षारक है, ये क्षारक है लेकिन क्षार, ये क्षार नहीं है जबकि क्षारक है। तो बोलिए सर ये तो सही है, एग्जाम में पूछेगा तब कैसे लिखेंगे, वैसे ही लिखेंगे जैसे लिखते हैं, एक साइड लिखेंगे क्षारक, एक साइड लिखेंगे क्षार और कलम से दे देंगे धार, है ना जी। चलिए क्षारक किसको कहेंगे, तो लिखेंगे वैसे पदार्थ जो जल में घुल के ओ एच माइनस आयन मुक्त करे। क्या कहेंगे, वैसे पदार्थ जो जल में घुल के ओ एच माइनस आयन मुक्त करे क्षारक कहलाता है। यानी डेफिनेशन यहाँ लिख देता हूँ मैं, परिभाषा, ये आपके कॉपी में होगा, पिछले दिन जाके पेज पलटिएगा, मैं कितना लिखते रहूँ टाइम वेस्ट होगा उसमें। क्षार किसको कहते हैं, पहला नंबर इसका अंतर लिखिएगा, तो वे क्षारक, वे क्षारक जो जल में घुलनशील हो, जल में घुलनशील हो, घुलनशील हो। चलिए पहला डेफिनेशन हो गया, पहला अंतर हो गया, सॉरी डिफरेंस हो गया। दूसरा अंतर क्या लिखेंगे, जितना भी क्षारक होता है वो जल में घुलनशील नहीं होता, यानी सभी क्षारक जल में घुलनशील नहीं होता है। तो लिख सकते हैं सभी क्षारक, क्षारक जल में घुलनशील, जल में घुलनशील, घुलनशील नहीं होते हैं, कट्टी मतलब नहीं होते हैं, जबकि ये होते हैं। आप लिखिए सभी क्षार जल में घुलनशील होते हैं। तीसरा एग्जाम्पल क्या दीजिएगा, तो जितना भी क्षारक है वो सब क्षार हो सकता है क्या, नहीं। जैसे ये सब क्षारक तो था, क्षार नहीं हो पाया, लेकिन जितना भी क्षार है ना वो क्षारक हो सकेगा, ठीक है ना। तो सभी क्षारक, सभी क्षारक क्षार, क्षार नहीं हो सकते, नहीं हो सकते, किंतु ये हैं, हो सकते ही नहीं हैं। एग्जाम्पल भी दे दीजिएगा एक आध, है ना, एग्जाम्पल भी दे दीजिएगा, जैसे कि ये कैल्शियम कॉपर हाइड्रोक्साइड है ना, ये जल में घुलनशील नहीं हो सकता, लेकिन ये जो हमारा इधर का एग्जाम्पल दीजिएगा, इधर दे दीजिएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड का, सोडियम हाइड्रोक्साइड का एग्जाम्पल दे दीजिएगा। चलिए, तो ये अपना हो गया क्षार क्षारक में अंतर। क्या क्या लिखेगा कि वैसे पदार्थ जो जल में घुल के ओ एच माइनस आयन मुक्त करे क्षारक कहलाते हैं, लेकिन वैसे क्षारक जो जल में घुलनशील है क्षार कहलाते हैं। सभी क्षारक क्षार, सभी क्षारक जल में घुलनशील नहीं होते, जबकि सभी क्षार जल में घुलनशील होते हैं। सभी क्षारक क्षार नहीं हो सकते, लेकिन सभी क्षार क्षारक हैं। चलिए, तो ये डिफरेंस भी आप लिख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे। आगे हम लोग रीजन बेस्ड क्वेश्चन, यहाँ से मजा आएगा, है ना, यहाँ से मजा आएगा। चलिए सर मजा लिया जाए तब। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने मजे को डेविल वाले स्माइल के साथ, है ना। चलिए, तो क्या होता है वाला क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट है। अभी तक जो मैंने पढ़ा है ना, यदि वो हर चीज़ आप समझ गए हैं तो आपको यहाँ से मज़ा आएगा, लिख के आएगा, मज़ा आएगा। चलिए, चूना का पानी है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस देते हैं तो क्या प्रभाव होता है? लिखा हुआ क्या होता है जब चूने के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड गैस दिया जाता है। देखिए भैया, चूना का पानी यानी सी ए ओ एच का होल टू कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कोई तकलीफ नहीं है हमें। दूसरा, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करेंगे तो इधर जो है ना ये कार्बन डाइऑक्साइड इसमें मिल जाएगा, ये बना देगा कैल्शियम कार्बोनेट, प्लस में जल भी रहेगा अपना। अब चूंकि कैल्शियम कार्बोनेट काफ़ी वाइट होता है, बोले सर पत्थर बना देगा क्या? पत्थर वत्थर नहीं, मतलब लिक्विड फॉर्म में आएगा, जल के साथ मिला हुआ हो। तो पहले था चूना, अब बन गया संगमरमर। ज़्यादा चमकीला चूना कि संगमरमर जी? संगमरमर, यह है ना, ज़्यादा धुंधला वाइट मतलब कि मिल्की टाइप का होता है, दूधिया रंग का होता है। तो इसीलिए क्या कहा जाता है कि जब आप चूने के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करते हैं ना, तो उसका रंग कैसा हो जाता है? इसका रंग हो जाता है दूधिया, दूधिया रंग यानी मिल्की हो जाता है, है ना, मिल्की हो जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए दिया गया है, यहाँ पे पहले चूना का पानी था, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड था, कार्बन डाइऑक्साइड गैस जैसे ही डाला गया इसका रंग कैसा हो गया, हमारा रंग क्लाउडी हो गया, यानी धुंधला हो गया, बादल ऐसा हो गया, यानी इसको कह सकते हैं दूधिया हो गया। तो ये क्वेश्चन बहुत वी वी आई, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा है, वी वी आई है, इंपॉर्टेंट हर बोर्ड के लिए, जितना भी बोर्ड हर बोर्ड का ये अच्छा क्वेश्चन होता है कि क्या होता है कि भैया जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित कर दिया जाए, या चूने के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित कर दिया जाए, या अब देख लो या क्या कह सकता है इसको, भखड़ा चूना में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित कर दिया जाए, सब में यही आंसर आएगा कि जैसे ही चूने के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित किया जाएगा, पानी का रंग दूधिया हो जाएगा, जिसका मुख्य कारण है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड से अभिक्रिया करके कैल्शियम कार्बोनेट का निर्माण कर लेगा, जिसके कारण वो उजले रंग का दिखने लगेगा। ठीक है ना। ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का रूप बदल के भी आ सकता है कि कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पे चूने के रंग का, चूने के पानी का रंग दूधिया हो जाता है, क्यों? तो बोलोगे कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करने पे चूना का पानी दूधिया रंग का हो जाता है, क्योंकि इस दौरान कैल्शियम कार्बोनेट का, कैल्शियम कार्बोनेट का आविष्कार हो जाता है, मतलब निर्माण हो जाता है, आविष्कार क्या बोले, निर्माण हो जाता है। समझ गए? बिल्कुल इजी क्वेश्चन था। आप लिखोगे कैसे? लिखेंगे जब चूना पानी में, चूना पानी में कार्बन डाइऑक्साइड गैस, गैस प्रवाहित किया जाता है, प्रवाहित किया जाता है, किया जाता है तो पानी का रंग, पानी का रंग दुधिया हो जाता है, दुधिया हो, दुधिया हो जाता है, हो जाता है, जिसका मुख्य कारण, जिसका मुख्य कारण क्या है, मुख्य कारण कैल्शियम कार्बोनेट का बनना है, कैल्शियम कार्बोनेट का बनना है, ठीक है ना। इसके ऊपर में ये एग्जाम्पल आप जरूर दे दीजिएगा, ये वाला एग्जाम्पल आप जरूर दीजिएगा, रिएक्शन बना के आपको दिखा देना है, समझ गए। चलिए तो अगला चलते हैं हम लोग नेक्स्ट पे कि अगला क्वेश्चन है कि क्या होता है जब अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया कर जाए। सर ये तो हमने कहीं पे पढ़ा था, हाँ सर पहले चैप्टर में उदासीनीकरण अभिक्रिया, बस वही आंसर होगा कि अम्ल और क्षार, है ना, अम्ल एवं क्षार आपस में अभिक्रिया करके लवण एवं जल का निर्माण करते हैं। यहाँ पे एक बहुत अच्छा सा चीज़ बताने वाला हूँ, रुकना आप, है ना। अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया करके लवण तथा जल का निर्माण करते हैं। सर तो कैसे लिखेंगे, बस ऐसे ही लिखेंगे कि अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया करके लवण और जल का निर्माण करते हैं। एग्जाम्पल के लिए कोई सा भी हम ले लीजिए, एस सी एल ले लेते हैं, एस सी एल अम्ल लेते हैं, क्षार कौन सा लेते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड लीजिए, स्ट्रॉन्ग वाला ही। क्या बनाएगा, तो ये बन जाएगा एन ए सी एल, है ना। ये यहाँ पे देखिए एस सी एल है ना, सी एल आ जाएगा एन ए के साथ, ओ एच आ जाएगा एच के साथ, है ना, तो बन जाएगा प्लस में क्या, एच टू ओ बन जाएगा। तो अम्ल क्षार से अभिक्रिया करके लवण एवं जल बनाते हैं। एक ये उदाहरण दे दीजिए। इसी अभिक्रिया को हम लोग एक नाम भी देते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन या उदासीनी, उदासीनीकरण अभिक्रिया, उदासीनीकरण अभिक्रिया, है ना, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। समझ में आ गया, what happen when acid react with base. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है अम्ल क्षार वाला। तो देखो हाँ सर बोले थे आप, बहुत अच्छा सा चीज़ बताओगे आप। यहाँ पे देखिए तो लवण और जल, थोड़ी देर पहले और किसी का सर देखे थे, लवण जल और तो कोई बता रहा था। हाँ सर आपने एक बताया था कैल्शियम ऑक्साइड यदि एच सी एल से अभिक्रिया करेगा तो बनाएगा कैल्शियम क्लोराइड बनाएगा, प्लस में जल बनाएगा। सर यहाँ भी तो यही बना, लवण एवं जल, लवण एवं जल। तो सर क्या ये भी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है? और सर ये दोनों एक ही टाइप का कैसे संभव है? हाँ बात यहाँ पे आता है। याद करो मैंने पहले ही दिन बताया था अम्ल और क्षार का जब बेसिक बात बता रहा था, है वहाँ पे शायद नहीं आया था, ऐसे याद रख लेना, अभी अभी शायद नहीं आया था, ये जान लेना। जितना भी धातु का ऑक्साइड होगा ना बच्चा, धातु का ऑक्साइड, ऑक्साइड इसका प्रकृति कैसा होता है, ये अम्लीय सॉरी क्षारीय होता है। धातु का ऑक्साइड कैसा प्रकृति का होता है, तो ये क्षारीय होता है। धातु के ऑक्साइड क्षारीय प्रकृति के होते हैं। और जबकि अधातु का ऑक्साइड होगा ना, अधातु ऑक्साइड, अधातु का ऑक्साइड ये होगा हमारा अम्लीय प्रकृति का, अम्लीय प्रकृति का। तो यहाँ पे देखिए धातु का ऑक्साइड है, कैसा प्रकृति, क्षारीय, यानी क्षार है। यहाँ पे क्या है, अम्ल है। अब देखिए मिल गया अम्ल और क्षार, अम्ल और क्षार बनाएगा क्या, लवण और जल, इसीलिए बनता है। अब सवाल पैदा आता है कि सर तो इसका क्या फ़ायदा क्या होता है। आपने सुना होगा गांव समाज में कि जब आपको कभी मधुमक्खी काट लेती है तो दादी या दादा लोग बोलते हैं उसमें लोहा को रगड़ दो, है ना, लोहा को बोला जाता है ना, लोहे को रगड़ो, क्यों कहा जाता है? कभी सोचे हैं, बकलोल हैं सर वो लोग, हैं, सोचते ठंडा लगेगा ठीक हो जाएगा। नहीं, वो लोग बहुत पढ़े लिखे साइंटिस्ट लोग हैं वो लोग, उनको पता है कि लोहा यानी धातु, धातु का ऑक्साइड यानी क्षार, मधुमक्खी जो काटा फॉर्मिक एसिड, क्षार अम्ल मिलेगा, न्यूट्रल हो जाएगा भाई, फूलेगा ही नहीं। देखा, साइंटिस्ट हैं वो लोग। चलिए, तो इस तरीके से आपको मैंने यहाँ पे समझना था, वो तो मैंने इसलिए एक्स्ट्रा बता दिया, आप लोगों को ज़्यादा मानते हैं इसीलिए बता दिए। ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है, अधात्विक ऑक्साइड की प्रकृति कैसी होती है, अम्लीय, धातु के ऑक्साइड की प्रकृति क्षारीय। कैसे याद रखेंगे? याद रखना, मधुमक्खी अम्ल दिया था तो हम लोग क्षार रख रहे थे, यानी लोहा में ऑक्साइड यानी धातु में ऑक्साइड क्षार होगा, ऐसे ऑब्जेक्टिव करके याद रख लेना। चलो, तो ये हो गया हमारा। अगले पेज पे चलते हैं आप लोग। इसका आप कैसे लिखेंगे सर? तो लिखेंगे कि जैसे ही हम या लिखेंगे जब अम्ल एवं क्षार आपस में अभिक्रिया करते हैं तो लवण एवं जल का निर्माण करते हैं। जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड नमक क्षार हाइड्रोक्लोरिक नाम के अम्ल से अभिक्रिया करके सोडियम क्लोराइड नमक का लवण एवं जल का निर्माण करते हैं। चलिए आगे आता है क्वेश्चन कि एक्वारेजिया क्या है, है ना। यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ है, आप लोग यहाँ पे चूंकि लैपटॉप मेरा ऐसा ही लिखा पा रहा था, ऐसा लिखा हुआ है एक्वारेजिया, है ना। एक्वारेजिया क्या है, थोड़ा सा भी राइटिंग का इशू आ रहा है, राइटिंग अभी मैं ऊपर से मैं जल्दी उतना राइटिंग बनाने पे जोर भी नहीं देता, कौन बनाएगा, बच्चे का टाइम वेस्ट होता है इसमें। आपको समझना है मैं राइटिंग से क्या काम है, आप अपना बनाइए, आपका एग्जाम तो आपका होना है। एक्वारेजिया क्या है, आप जानते हैं कि जितना भी सोना है, चांदी है, प्लेटिनम है, ये सब ना नीचे का धातु है, है ना। नीचे का धातु मतलब अभिक्रियाशीलता श्रेणी के नीचे का धातु है। उसमें होता क्या है, नीचे का धातु एसिड से रिएक्शन नहीं करता है, लेकिन हम लोग ठहरे इंसान, जो रिएक्शन नहीं हो करता है उसको रिएक्शन करवा देते हैं, जो नहीं हो लड़ना चाहता है ना, गाली दे दे के लड़वा देते हैं उसको, है ना, इंसान है हम लोग। जैसे देखिए कुछ मैं यहाँ पे एक वो सीरीज बनाता हूँ, वो जो अभिक्रियाशीलता श्रेणी है। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पे देखिए, ये जो ऊपर में जो धातु है ये सब ना अम्ल से अभिक्रिया कर लेता है, अम्ल से अभिक्रिया करता है। लेकिन ये जो नीचे का है ना, हाइड्रोजन के नीचे का, हाइड्रोजन तो अधातु है, हाइड्रोजन के नीचे का जितना धातु है, जैसे कॉपर हो गया, पारा हो गया, चांदी, सोना, प्लेटिनम, ये लोग अम्ल से अभिक्रिया नहीं करता है, ठीक है ना। तो अम्ल से अभिक्रिया नहीं करेगा, सफाई कैसे होगा, है ना। जैसे सोना मेरा बहुत दिन हो गया गंदा पड़ गया, अब एसिडो काम नहीं करेगा, साफ कैसे करेंगे। तो साइंटिस्ट लोग ना सोना चांदी को पिघलाने के लिए भी एक लिक्विड बना के रखा है, उसी लिक्विड का नाम एक्वारेजिया। एक्वारेजिया एक्चुअल में है क्या, ये अम्लों का मिश्रण है, अम्लों का, एसिड का ना मिक्सचर है, अम्लों का मिश्रण है ये, अम्लों का मिश्रण है। किस किस अम्ल का? इसमें ना बहुत ही सांद्र एच सी एल यानी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है ना, सांद्र एच सी एल लिया है, ओ यार सांद्र में भी आ गया है ना, सांद्र एच सी एल लिया है प्लस में सांद्र H N O three acid लिया है, नाइट्रिक एसिड है ना, ये भी कैसा है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। दोनों स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग एसिड मिलाया, कितना कितना मिलाया सर, ऐसी आँख कान बंद करके मिला दिया नहीं। एच सी एल लिया है यदि 300 ग्राम तो एच सी ये जो है ना एच एन ओ थ्री लिया 100 ग्राम, यानी थ्री इस टू वन का रेशियो। आगे एच सी एल रहेगा तो आगे थ्री रखिएगा, कभी कभी ऐसे लिखा जाता है एच एन ओ थ्री और इधर रहता है एच सी एल, तब हो जाएगा एक अनुपात तीन हो जाएगा। ऐसे याद है एक दो तीन वर्ड, इसीलिए एच सी एल में तीन आता है। एच सी एल ज़्यादा मिलाएं क्या कि एच एन ओ थ्री बहुत खतरनाक है। तो एक्वारेजिया क्या है? तो एक्वारेजिया सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल का तीन अनुपात एक में मिश्रण है, ठीक है ना, समझ गए। यहाँ पे देखिए जैसे ये एक्वारेजिया था, एक्वारेजिया में यहाँ पे गोल्ड डाला गया है, सोना डाला गया है। एक्वारेजिया ऐसा ना केमिकल है वो सोना चांदी प्लेटिनम को भी पिघला सकता है, ठीक है ना। अब चोरी नहीं करने लगना ही बना के, है नाइट्रिक एसिड नहीं मिलेगा तुमको। चलिए यहाँ पे है हमारा दूसरा स्टेज। पहले ऐसा था, कुछ देर के बाद ये पिघलने लगा, देखो इसमें मिलने लगा सोना, फिर कुछ देर के बाद एकदम में ख़त्म ही हो गया, मिल गया पूरा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोग क्या देखें कि एक्वारेजिया एक ऐसा केमिकल है जो आ, क्या होता है, सोना चांदी को भी गलाता है, जबकि सोना चांदी अभिक्रिया नहीं करता है। पूरे सर इसके बारे में बढ़िया समझाइए ना, ये धातु अधातु चैप्टर का है, मैंने यहाँ पे थोड़ा सा काम चलाने के लिए आपको समझा दिया क्योंकि एक टॉपिक आया है। ऑब्जेक्टिव बहुत बार पूछा गया एक्वारेजिया से। एक्वारेजिया क्या है? तो अम्लों का मिश्रण है, है ना। एक्वारेजिया क्या है? अम्लों का मिश्रण है। एक्वारेजिया में कितना अनुपात कितना में एस एच सी एल और एच एन ओ थ्री रहता है? तीन अनुपात एक में। एक्वारेजिया में कितना मात्रा में एच एन ओ थ्री और एच सी एल रहता है? तो एक अनुपात तीन में। उल्टा पूछेगा तो उल्टा बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा कि अब आया सम इंपोर्टेंट क्वेश्चन। यहाँ से भी वीवीआई क्वेश्चन का दौर शुरू होता है। अभी तक जो हम लोगों ने पढ़ा उसका इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे बहुत सारा मन में क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन है कि जल की अनुपस्थिति में अम्ल का व्यवहार अम्लीय क्यों नहीं होता है? मतलब क्या, यदि कोई स्ट्रॉन्ग अम्ल है ना, स्ट्रॉन्ग अम्ल नहीं सॉरी ड्राई एसिड, जैसे बोरिक एसिड सब होता है, पैकेट में आता है वो लोग, है ना, चूना टाइप का होता है, उसमें आप डाल के निकालिएगा लिटमस पेपर, कलर चेंज नहीं करेगा। मतलब जब तक एसिड में अम्ल नहीं है ना, अम्लीय व्यवहार नहीं करेगा। दूसरा सर एग्जाम्पल बताइए, नींबू है ना जी, नींबू, नींबू का जूस निकाल लीजिएगा, ठीक है ना, उसमें थोड़ा मिट्टी दे दीजिएगा, तो मिट्टी कैसा हो गया, अम्लीय, आप सुखा लीजिएगा तो मिट्टी खट्टा खट्टा रहेगा, उसको आप लिटमस पे रगड़िएगा, लिटमस पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। हाँ, लेकिन उसी में पानी मिला के जब करिएगा तब होगा। मतलब क्या हो रहा है कि बिना जल का ना, जल का अनुपस्थिति यानी एब्सेंट में, बिना जल के अनुपस्थिति में अम्ल अपना व्यवहार ही प्रदर्शित नहीं कर पाता है। क्यों? क्योंकि इसके बारे में अरण्य चचा पहले ही बता दिए हैं, अम्ल कौन होगा जो जल में घुल के एच प्लस आयन देगा। तो जब तक आयन मुक्त नहीं करेगा ना तब तक अम्ल अम्लीय गुण प्रदर्शित नहीं करेगा। और आयन मुक्त कहाँ करता है? तो जल में घुल कर। तो हम बोलेंगे कि जल में घुल कर, घुल कर ही अम्ल क्या करता है? आयन मुक्त करता है। जल में घुलकर ही अम्ल आयन मुक्त करता है।
मुक्त करता है जो उसके अस्तित्व को बताता है, उसके अस्तित्व को, अस्तित्व को प्रदर्शित करता है, दिखाता है, प्रदर्शित करता है, करता है। इसीलिए यदि जल नहीं होता है तो अम्ल का व्यवहार अम्लीय नहीं होता है। लिख लीजिएगा, क्या लिखेगा कि जल की अनुपस्थिति में, जैसे यहाँ पे देखिए, जैसे ही एच सी एल को पानी में दिया गया है ना, ये हाइड्रोनियम में टूट गया। अभी देखेंगे कि अम्ल में, अम्ल में जो है ना, हम क्या बोलते हैं कि अम्ल को जल में डालते हैं, एच प्लस आयन मुक्त होता है। एच प्लस रहता है कैसे, ऐसे घूमता है, नहीं, वो एच टू ओ के साथ मिलकर हाइड्रोनियम बना लेता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए एच टू ओ में जैसे एसिड डाला गया है तो यहाँ पे आयन मुक्त हो रहा है, H three O plus ion, और प्लस में यहाँ पे क्लोरीन माइनस आयन, तो दोनों आयन मुक्त हो रहा है। जब तक आयन मुक्त होते रहता है तभी तक अम्लता का गुण प्रदर्शित होता है। आयन मुक्त होना बंद यानी अम्लता का गुण प्रदर्शन बंद। तो यहाँ पे यही दिया हुआ है कि क्यों जल की अनुपस्थिति में अम्लीय व्यवहार नहीं प्रदर्शित करता है। तो यही बोलेंगे कि हम जानते हैं कि अम्ल जो है ना जल में घुलकर ही, है ना, जल में घुलकर ही अम्ल आयन मुक्त करता है जो इसके अस्तित्व का प्रदर्शन करता है या उसके अस्तित्व को प्रदर्शित करता है। जल ही नहीं रहेगा तो उसके अस्तित्व का पता नहीं चलेगा और अम्ल अम्लीय है कि क्षारीय हमको जानकारी नहीं मिल पाएगा, क्योंकि हम तो जानते हैं कि अम्ल हम लोग उसको कहते हैं जो जल में घुल के एच प्लस आयन मुक्त करे, है ना। लेकिन यहाँ तो ऐसा कोई बात है नहीं। तो इस क्वेश्चन का आप लोग ऐसे आंसर लिख दीजिएगा। हालांकि बहुत सारे डिटेल में लिखा हुआ आपको दोनों नोट्स मिल जाएगा, एक ये वाला भी, एक हैंड रिटर्न भी, पीडीएफ लास्ट वीडियो में है ना, लास्ट वीडियो में मिलेगा, पासवर्ड प्रोटेक्टेड होगा, पूरा वीडियो देखोगे तभी पता चलेगा पासवर्ड क्या है। हाँ ये की कर दिए सर, हैं अबे अबे क्यों होता है। यहाँ देखो अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट वाला, सांद्र अम्ल में एकाएक पानी नहीं डालना चाहिए। यह ऐसा पानी क्वेश्चन रहता है कि सांद्र, या ऐसा रहता है पानी में एकाएक सांद्र, सांद्र अम्ल क्यों नहीं डालना चाहिए। अब ध्यान से सुनिए, मैंने क्या बताया था कि यदि एच सी एल है, इसको हम जल में डालेंगे तो एच प्लस आयन मुक्त होगा। और एच प्लस आयन किस तरह से मुक्त होगा, एच थ्री ओ प्लस के रूप में, और प्लस में क्लोरीन माइनस आयन मुक्त होगा। आयन बढ़ रहा है यानी उसका जो है ना जल का क्या हो रहा है, जल में आयन टूट रहा है, है ना। यहाँ क्या था, एच सी एल था, ये टूट गए एच प्लस और सी एल माइनस में, बंधन टूटा। जब भी बंधन होगा या बंधन टूटेगा उष्मा मुक्त होगा। तो यहाँ पे सपोज करिए कि आपका यहाँ पे जल था, इस जगह पे एच टू ओ आपका जल था, आपने इसमें डाल दिया एसिड एच सी एल, जैसे ही एसिड दिया ये एच प्लस में और सी एल माइनस में टूट गया, जिसके कारण इसमें बहुत अधिक उष्मा उत्पन्न होने लगेगा। इतना अधिक उष्मा होगा, ऊपर से तो ये आयन है, ये छिटक जाएगा। तो एसिड का ना यहाँ पर यदि आप बैठ के एक्सपेरिमेंट ये वाला कर रहे हैं, आपके फेस पे पड़ जाएगा या हाथ पे पड़ जाएगा, हाथ को जला देगा। इसीलिए कहा जाता है कि सांद्र अम्ल में एकाएक पानी नहीं डाला जाता या पानी में एकाएक सांद्र अम्ल नहीं, धीरे धीरे डाला जाता है। एकाएक डालिएगा, एकाएक बहुत ज़्यादा उष्माक्षेपी अभिक्रिया होगा, आपका हाथ जला देगा छिटक करके। तो लिखेंगे क्या कि जल को सांद्र अम्ल में, सांद्र अम्ल में में एकाएक डालने पर, एकाएक डालने पर, डालने पर ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, अभिक्रिया प्रारंभ हो जाती है, प्रारंभ हो जाती है, हो जाती है, जिससे, जिससे अम्ल का कुछ बूंद, अम्ल का कुछ बूंद, जिससे ये जीत है ना, जिससे अम्ल छट छिटक कर, छिटक कर हमें हानि पहुंचा सकता है, हमें हानि पहुंचा सकता है। जैसा लिखना आपको लिख दीजिए, पहुंचा सकता है, ठीक है। इसीलिए अम्ल में जो है ना एकाएक पानी नहीं डाला जाता है, पानी में एकाएक अम्ल नहीं डाला जाता है। नीचे में ये वाला रिएक्शन लिख दीजिएगा, S C L plus S C L को ऐसे जल में, देखिए पिछले दिन मैंने फर्स्ट वीडियो में ना ऐसे डाल दिया था, देखिए तो एस सी एल यहाँ पे मैंने प्लस करके एच टू ओ दिया था, प्लस करके नहीं दीजिएगा, यहाँ पे जल लिख दीजिएगा। प्लस करना मतलब एक अलग रिएक्शन टाइप का हो जाएगा, हालांकि लिखता बहुत सारा बुक भी लिखा है, लेकिन मैं ज़्यादातर इसको प्रेफर करता हूँ, पता नहीं उस दिन कैसे लिख दिया हूँ, ठीक है ना। आप ऐसे ही बना लीजिएगा पहले दिन, इसको लिख के यहाँ पे लिखिएगा एच प्लस प्लस में सी एल माइनस, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा, सांद्र जल में का एक पानी डालेंगे तो बहुत ज़्यादा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया प्रारंभ होगा। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया प्रारंभ हुआ, इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट निकलने लगा, हीट निकलने लगा और आयन है तो आयन छिटक जाएगा, है ना। हीट ज़्यादा मिलने के कारण वो एसिड ही ना निकलेगा बाहर, हाथ पे पड़ेगा, हाथ जला देगा, तब क्या करेंगे, इसीलिए नहीं डाला जाता। चलिए अगला क्वेश्चन आ चुका है हम लोगों के पास। अगला क्वेश्चन है, अम्ल या क्षार जलीय विलयन में विद्युत धारा का प्रवाह करता है क्यों? अब आप ही बताइए, विद्युत धारा का प्रवाह क्या है? आयनों का प्रवाह ही तो विद्युत धारा है, है ना। क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन का प्रवाह विद्युत धारा, इलेक्ट्रॉन मतलब ऋणायन, आयन का प्रवाह विद्युत धारा, यानी आयन जब तक रहेगा विद्युत धारा का प्रवाह होगा। आप बताइए, यहाँ पे आपका, यहाँ पे आपका जल है, ठीक है ना, दो कंटेनर, ठीक है। इसमें हम लोगों ने डाला एच सी एल को, इसमें हम लोगों ने डाला एन ए ओ एच को, हम लोगों ने दो चीज़ डाला, एच सी एल और एन ए ओ एच, साथ में है यहाँ पे पानी, पानी दोनों में है, S C L H N O three, हम लोग एच सी एल डाला और एन ए ओ एच डाला, यानी एक अम्ल डाला एक क्षार डाला, है ना, एक अम्ल एक क्षार को हम लोगों ने पानी में डाला। अब बताइए, इससे हम लोगों का दो आयन मुक्त होगा, एक एच प्लस एक सी एल माइनस। अब आप ही बताइए, चूँकि यहाँ पे आयन मुक्त हो रहा है, यहाँ पर भी क्या आयन मुक्त होगा, ओ एच माइनस आयन मुक्त होगा। तो यहाँ पर भी देख रहे हैं आयन मुक्त हो रहा है, यहाँ पर भी आयन मुक्त हो रहा है, दोनों जगह आयन निकल रहा है। और आयन के कारण विद्युत धारा, देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे पावर प्लग है, यानी सोचिए ना यहाँ पे बैटरी है, इसमें एक तार यहाँ आया है, तो चूंकि यहाँ पे आयन है तो यहाँ से आयन के साथ जो है ना विद्युत धारा यहाँ से यहाँ पहुँच जाता है और ये पूरा कनेक्शन पूरा हो गया, हमारा बल्ब जल गया। यहाँ पर देखिए, यदि स्ट्रॉन्ग एसिड होगा तो ज़्यादा आयन निकलेगा, ज़्यादा आयन निकलेगा तो ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होगा, ज़्यादा जोर से बल्ब जलेगा। यदि हमारा यहाँ पे देखिए कमज़ोर अम्ल लिए हुए, एसिटिक एसिड लिए हुए, थोड़ा कमज़ोर है ये, ये गया तो थोड़ा कम बल्ब जलाया, तो आयन ज़्यादा विद्युत का सप्लाई ज़्यादा, आयन कम, विद्युत का सप्लाई कम, यानी स्ट्रॉन्ग अम्ल विद्युत धारा का अच्छा संचालक करता है, संचालन करता है, जबकि वीक एसिड कम करता है। यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन लिखा है इसके अकॉर्डिंग आंसर कैसे लिखेंगे, समझ तो गए होंगे आप कि आयनों के प्रवाह के कारण ही विद्युत धारा का प्रवाह होता है। आप लिखेंगे अम्ल या क्षार का जलीय विलयन विद्युत धारा का संचालन करता है क्योंकि अम्ल और क्षार जल में घुल के आयन मुक्त करते हैं, और हम जानते हैं विद्युत धारा का प्रवाह आयनों के ही वजह से होता है, इसीलिए जलीय विलयन अम्ल का हो या क्षार का हो विद्युत धारा का संचालन करता है। वहाँ पे दो रिएक्शन लिख दीजिएगा ऐसे करके, यहाँ पे लिख दीजिएगा एक एच एच सी एल, यहाँ पे लिखिएगा जल, यहाँ पे लिख दीजिएगा एच प्लस, प्लस में सी एल माइनस। इसी तरीके से लिख दीजिएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड को जल में डालिएगा तो यहाँ पे निकलेगा sodium N A plus, plus में ओ एच माइनस। यहाँ पे दिखा दीजिएगा कि देखिए ये दोनों का दोनों क्या है, आयन है, ठीक है ना। ये रिएक्शन नीचे बना के दिखा दीजिए। आपका मन करे तो ये पिक्चर भी आप बना सकते हो, इसको मैं साफ कर देता हूँ, इस पिक्चर को भी आप बना सकते हो, ठीक। चलिए मेरे ख्याल समझ गए होंगे। अब इसका सर डेफिनेशन यहाँ पे लिख दीजिए, तो कौन लिखेगा इतना, आप लोग इतना तो कर सकते हैं यार, बहुत ज़्यादा लिखने में मेरा टाइम वेस्ट होता है और मज़ा भी नहीं आता है। आप भी बैठ के देख रहे हो तो लिख रहा है। चलो क्या लिखेंगे, अम्ल या क्षार का जलीय विलयन विद्युत धारा का संचालन करता है। क्यों भैया? क्योंकि अम्ल और क्षार जल में घुल करके आयन मुक्त करते हैं, और हम जानते हैं आयनों से ही विद्युत धारा का प्रवाह होता है, इसीलिए अम्ल या क्षार का जलीय विलयन विद्युत धारा का प्रवाह करता है। अम्ल यदि अधिक प्रभावशाली होगा, अधिक स्ट्रांग होगा, अधिक प्रबल होगा, तो विद्युत धारा का संचालन भी अधिक होगा। चलिए अगला क्वेश्चन बटे पच्चीस पे अगला है कि आश्रित जल विद्युत धारा का, है ना, आश्रित जल विद्युत धारा का संचालन क्यों नहीं करता। संचालन आप लोग ऐसे लिखिएगा, संचालन, है ना, आश्रित जल विद्युत धारा का संचालन क्यों नहीं करता है। आश्रित जल यानी डिस्टिल वाटर। तो देखिए डिस्टिल वाटर में आयन नहीं होता है, उसको आयन को हटा लिया जाता है, ठीक है ना, इसीलिए आश्रित जल विद्युत धारा का संचालन नहीं करता है। क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि यदि विद्युत धारा का संचालन होगा कब होगा, जब आयन होगा। डिस्टिल वाटर जो होता है, देखिए ये हुआ हमारा डिस्टिल वाटर, है ना, डिस्टिल वाटर हुआ आश्रित जल। आश्रित जल में क्या होता है कि यहाँ पे किसी भी प्रकार का आयन, किसी भी प्रकार का आयन नहीं होता है। अब आयन ही नहीं है तो विद्युत धारा का संचालन कौन करेगा, क्योंकि आयनों से ही विद्युत धारा का संचालन होता है। तो लिखेंगे कि आसुत जल में विद्युत धारा का संचालन नहीं होता है क्योंकि आसुत जल में किसी प्रकार का आयन मौजूद नहीं होता। हम जानते हैं कि आयनों के ही प्रवाह के कारण विद्युत धारा का प्रवाह हो सकता है। एग्जाम्पल में देखिए यहाँ दिया हुआ, इसमें भी बैटरी है, इसमें भी बैटरी है, यहाँ भी जोड़ा गया है बल्ब तार से, यहाँ भी जोड़ा गया, लेकिन यहाँ पे देखिए बरसाती पानी डाला गया। वर्षा के पानी में ना आपका आयन मौजूद रहता है, यानी कि सबसे शुद्ध वर्षा का पानी माना जाता था डिस्टिल वाटर, क्योंकि इसमें ये कैसा रहता था, कोई आयन नहीं रहता था। लेकिन आजकल हो क्या रहा है कि हम लोग यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड गैस भेज रहे हैं, सल्फर डाइऑक्साइड गैस भेज रहे हैं पानी में, ये सब मिल करके हम ऊपर जाता है एच टू ओ में, यदि मिल जाता है एच टू ओ में जाके मिल जाता है एस ओ टू, है ना, या एस ओ फोर मिल जाता है, तो बन जाता है H two S O four, अम्ल बना देता है। और जल में अम्ल मिला मतलब जल में आयन आ गया, तो बोलेंगे कि देखिए यहाँ पे जल वर्षा का पानी है, चूँकि ये आयनित जल है, आयनित जल है तो बल्ब मेरा जला, क्योंकि आयन यहाँ से आया, इधर से प्रवाह होकर यहाँ पहुँच गया। लेकिन यहाँ पे देखिए यहाँ तक तो आयन आया, लेकिन ये डिस्टिल वाटर था, आयन को आयन था नहीं, पास हुआ नहीं बिजली, ये बल्ब बेचारा नहीं जला। इस तरीके से आप यहाँ पे समझ सकते हैं। तो इसका आंसर कैसे लिखिए फाइनली मैं बताता हूँ कि आश्रित जल विद्युत धारा का संचालन नहीं करता है, जबकि वर्षा का जल विद्युत धारा का संचालन करता है, जिसका मुख्य कारण है कि आश्रित जल में किसी प्रकार का आयन नहीं रहता है, और हम जानते हैं विद्युत धारा के प्रवाह के लिए आयनों का होना आवश्यक है, इसीलिए आश्रित जल में आयन नहीं होने के कारण विद्युत धारा का संचालन नहीं हो पाता है, ठीक है ना। और साथ ही साथ आप यहाँ पे ये डायग्राम, सॉरी ये वाला डायग्राम बना के दिखा सकते हैं। ये लिखिएगा कि ये आयनित जल, आयनित जल है ना, आयनित जल, और ये दिखा दीजिएगा कैसा है, डिस्टिल जल है, ठीक है ना, मतलब आश्रित जल है। इस तरीके से आज हम लोगों ने बहुत दूर तक पढ़ लिया है। अब आएगा बहुत इंपॉर्टेंट सब पार्ट, पीएच मान, और आपको निकालना भी सिखाएंगे कि बताइए तो एसिड में पीएच मान कितना होगा। पीएच मान होता क्या है आपको मैं बहुत दूर तक का कॉन्सेप्ट बता दूं ताकि आपको ट्वेल्थ में दिक्कत ना हो, ठीक है। तो मेरे ख्याल से मेरा मेहनत आपको थोड़ा थोड़ा भी दिख रहा होगा तो वीडियो लाइक कर दें, और मैंने जो क्वेश्चन पूछा था उसका कमेंट तो आप ज़रूर करेंगे। बाकी वीडियो कैसा लगा आप ये भी ज़रूर बताएं, क्या कोई सुधार करना है या बताना है वो भी आप बताइए, ठीक है ना। और वो बच्चा जिसको एच सी एल को जल में नहीं घोलने आ रहा था भैया, तो देखिए आप कर लीजिएगा एच प्लस प्लस में सी एल माइनस, ठीक है ना। एक और क्वेश्चन हालांकि रह गया है कि, कि जल में जो है ना एच प्लस आयन किस रूप में विद्यमान रहते हैं, वो हाइड्रोनियम के रूप में रहता है, उसको अगले दिन लेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.